Hello guys कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए विडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि आपको K12X 5G फोन में आप लोग पैटरन लोग कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Oppo K12X 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको pattern lock लगाना है अगर आपके फोन में कोई भी lock नहीं है जैसी कि मेरे फोन में देख सकती है आपर swipe करती है lock खुल जा रहा है इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसाना आए वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजे तो चलिए गया इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं पैटर्न लोक लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फोन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद थोरा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा गा इस या पर पासवोड एन बायोमेट्रिक्स का तो इस पासवोड एन बायोमेट्रिक्स के option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद या पर एक option देखने को मिलेगा गा इस सेट लॉक स्क्रिन पासवोड का तो इस सेट लॉक स्क्रिन पासवोड पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद continue का option आएगा तो आपको इस continue के option पे जो इस click कर दढ़ना है click करने के बाद या वर पीन आएगा तो हमें pattern logo लगाने थो हम Use a different passport type के option पे click करेंगे click करती pattern का option आएगा pattern के option पे click करेंगे click करती दे скорATT wrestling pattern आ चुका है तो आपका pattern lock set होई जगा भी में दिखा रहे तो गए देख सकते swipe करेंगे तो pattern आये है जो भी pattern अपने बनाया था उसको डालेंगे तभी आपका lock screen जो वो unlock होगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo K12X 5G phone में आप लोग pattern lock लगा सकते हो तो कैसा लगा गए आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाई